आप पटिकलोर आदमी, हाँ मुझे एकर जहां से रिस्पेक्ट नहीं करता, अगर आप मेरा इंटर्व्यू ले रहे हो, आपका कैमेरान मुझे गाली देगा तो मुझे आपको इंटर्व्यू नहीं देगा बात करते हैं आज की लटकारी, जी हां मेरे दोस्तों अभी एक ख़बर काफी जादा चर्चे में चल रही है, कि खेसारी भया का जो सबसे प्रिये मेनेजर थें विवेक सिंग्ग वो टीम से बाहर हो गया है, तो मैं भी सुचा कि क्यों नहीं इस पर तहकीकात किया जाए, कि क सच में खेसारी भया के टीम से विवेक सिंग बाहर हो गया है, क्योंकि विवेक सिंग एक ऐसे इंसान है, जो कि खेसारी भया के यहां से यहां पहुचाने में उनका बहुत ही बड़ा सहयोग रहा है, मेरे भाई, जितना भी आज तक आप बोली हुट का लकारों के साथ खेस खेसारी भिया के गाना सुने होंगे, खेसारी भिया के इवेंट देखे होंगे, या कुछ भी खेसारी भिया के बड़ा लेवल के देखे हैं, उस सारा देन किसका था? विवेक सिंगा था. इतना मास्टर माइंड वो बंदा था कि खेसारी भिया के एक एक चीज को इतना बेहतरी नग से मैनेज करते थे, कि सायद ही कोई भूशपूरी इंडस्ट्री में उनके जैसा मैनेजर हो सके, क्योंकि वो पड़े लिखे और सिक्षित मैनेजर थे, लेकिन अभी आप लोगों क बता दू मेरे भाई कि जो भाई लोग ये कर रहे हैं कि विवेक सिंग परवा नेंट बाहर हो गए खेसारी भिया के टीम से, तो इस पर मैं मोहर नहीं लगाऊंगा, क्योंकि ये बात ना तो अभी कोई ओफिसियली अनाउंस हुआ है, ना ही विवेक भाईया आकर अपने सो सोसल मेडिया पर खेसारी फैंसों को दे दीजिये, क्योंकि खेसारी फैंस को भी आपसे बहुत ज़्यादा उमीद रहता है, और खेसारी फैंस आपको भी बहुत ज़्यादा प्यार करते हैं, तो प्लीज विवेक भाईया से रिक्वेस्ट रहेगा कि आप एक अपडेट अ उनको भी समझ में आ जाए कि कितना खेसारी फैन उनसे प्यार करते हैं चले अभी क्लिए बस इतना ही उमीध है ये जनकारी पसंद आया होगा पसंद आया तो जाते जाते बस यही रिक्वेश्ट रहेगा वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके जरू जुड़िएगा वीडियो को पूरा देखने के लिए सभी दोस्तों को दिल से घन्यवाद